नमस्कार दर्शकों, मैं रितेश गुप्ता एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज से डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल चुनावों की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो गई है। दो बजे तक जो है वोटिंग की जाएगी। आइए जानने का प्रयास करते हैं कि लोगों में कितना उत्साह है और लोग क्या कहना चाहते हैं इन चुनावों को लेकर। डीडीसी के चुनाव जो है शुरू हो गए हैं, पर्टिकुलर इन चुनावों को आप किस दृष्टि से देखते हैं?
देखिए, एक बड़े खुशी की बात है कि डीडीसी के इलेक्शन शुरू हो रहे हैं, क्योंकि जो इलेक्शन प्रोसेस होता है वो डेमोक्रेसी का बेसिक प्रोसेस होता है। क्योंकि जब तक हमारी जो बात कहने के लिए हमारे आगे नुमाइंदे नहीं होंगे तो हम किसको बात बताएंगे। जनरल लेवल पे हम बहुत बात करते हैं कि हमारे ये प्रॉब्लम है, हमारी गली टूटी हुई है, या हमारा पार्क नहीं है, या हमारी शिक्षा की व्यवस्था ठीक नहीं है, या कोई और मुद्दा है, तो डिस्कस करना तो ठीक है, लेकिन अब ये दूसरी बात होती है वो मुद्दा आगे कैसे पहुँचे, तो उसके लिए डेमोक्रेसी में हमारे चुन, चुने हुए नुमाइंदे होते हैं, और जब तक हमारे पास नुमाइंदे नहीं होंगे तो हमारी बात ऊपर सरकार तक नहीं पहुंचेगी। अब ये इलेक्शन हो रहे हैं तो एक खुशी की बात है कि हम नुमाइंदे चुन के आएंगे और हम अपनी जो बेसिक प्रॉब्लम्स हैं उनको हम उनको बताएंगे, और फिर वो बेसिक प्रॉब्लम पब्लिक से फीडबैक लेकर आगे ले जाएंगे और धीरे धीरे करके वो प्रॉब्लम सुलझाए जाएंगे।
जी हाँ, चुनाव जो है यहाँ पर होते हैं और चुनाव होने भी चाहिए। चुनाव होंगे तो लोगों के मुश्किलातों का जो है हल निकल पाएगा। लेकिन पावर्स की बात करें, चाहे यहाँ पर कॉरपोरेटर्स थे, पंच थे, सरपंच थे, इनमें पावर्स नहीं थी। अब डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव हो रहे हैं, इन मेंबर्स को भी अगर पावर नहीं मिल पाएगी तो क्या ये लोगों का काम कर पाएंगे? आइए जानने का प्रयास करते हैं। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम राजकुमार है।
तो राजकुमार जी, मैं आपसे भी ये जानना चाहता हूँ, जिस तरह से आज डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनावों की प्रक्रिया शुरू हो गई है, तो क्या कहना चाहते हैं इन चुनावों को लेकर और खासकर जो मेंबर्स चुनकर आएंगे उनकी पावर्स को लेकर?
ये 370 के बाद ये पहली बार इलेक्शन हो रहे हैं मेरे हिसाब से। बहुत अच्छी बात है, जो चुनकर सरपंच या पंच चुनकर आएंगे तो लोगों का कोई काम करने में दिलचस्पी होगी, लोग उनके पास जाकर अपनी मुसीबतें परेशानियाँ बताएंगे और उसका जो है वो सारा निपटारा करेंगे।
अज्ज अस पंचायत भारदा कलां और वार्ड नंबर छे बरदाल कलां, छे और सत्त नंबर वार्ड दे बिच जेह्ड़ी ऐ इत्थै अस इस बेल्लै खड़ोते दे आं पोलिंग बूथ उप्पर। और असें वोट जेह्ड़ा ऐ असें ओह् पाई दित्ता ऐ और असें जेह्ड़ा वोट पाया ऐ ओह् असें देश हित वास्तै पाया ऐ।
आइए कुछ और लोगों से जानने का प्रयास करते हैं कि डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल चुनावों को लेकर वो क्या कहना चाहते हैं। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम सर दिलीप बड़ू है।
दिलीप जी, आज से चुनावों की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, तो इन चुनावों को आप किस नज़रिए से देखते हैं और क्या लगता है कि आने वाले दिनों में क्या विकास की गति और बढ़ेगी?
देखिए सर, जो हमारा Jammu Kashmir है ये पहले स्टेट थी, उसके बाद दफ़ा 370 टूट गई, उसके बाद उसके बाद ये पहली बार चुनाव हैं जो यहाँ पे होने जा रहे हैं। मगर आपको इतना पता होना चाहिए कि इससे पहले पंच सरपंच बने तो बीडीसी की इलेक्शन भी हुई, मगर एमएलए भी यहाँ पर थे, एमएलसी भी थे, मगर यहाँ जनता का काम कोई हुआ नहीं। तो जनता बड़ी ज़्यादा परेशान है। अब डीडीसी की इलेक्शन है, मुझे तो कोई लगता नहीं है कि उनकी कोई सुनवाई होगी, मगर अब जनता का काम है वोट डालना। आपको पता है कि इलेक्शन जब भी होती है हमारे Jammu के लोग मतलब मैक्सिमम लोग बाहर निकल के वोट डालते हैं और यहाँ पे लोगों में मतलब बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। अब देखते हैं इलेक्शन होने दो, उसके बाद पता चलेगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और बाकी डीडीसी की इलेक्शन है, तो इस इलेक्शन में यहाँ तक मुझे लगता है कि लोगों के पास कोई, मतलब मुझे नहीं लगता कि लोग कहाँ जाएं। जब ये सेक्रेटरीट है, सेक्रेटरीट तक लोग जा नहीं पाते, लोगों की कोई सुनता नहीं। जो बड़े बड़े बाबू हैं ये किसी की बात सुनते नहीं हैं। और यहाँ तक लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की बात है, वहाँ तक तो पहुँचना बड़ा मुश्किल है। वो तो समझ लो कि जैसे चांद के ऊपर जाना है, बड़ा मुश्किल है। मुझे लगता है डीडीसी का एक एक है बिल्कुल कि लोग वहाँ तक पहुँचे। अब देखते हैं आगे क्या होता है इस बारे में।
दर्शकों, चुनाव और चुनावी प्रक्रिया जो है डेमोक्रेटिक सेटअप का एक हिस्सा है और लोगों के पास एक राइट होता है कि वो अपना वोट दें और लोग जो हैं अपने वोट का इस्तेमाल भी कर रहे हैं। उसके बाद जो चुने हुए नुमाइंदे आते हैं उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरें। हालांकि जितने भी रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ पर आते हैं वो कहीं ना कहीं प्रयास करते हैं, लेकिन प्रयास में जो है उन्हें सफलता नहीं मिल पाती है। चाहे कारण हो उनके पास पावर्स नहीं है, उनके पास फंड्स नहीं है या फिर कोई अन्य रीज़न। तो इन्हीं रीजंस के कारण जो है ग्राउंड में जो है काम होते होते रह जाते हैं। लोगों को बड़ी उम्मीदें होती हैं कि कोई भी रिप्रेजेंटेटिव जब चुन कर आता है वो उनकी उम्मीदों पर खरा उतरे। हम भी यही अपील करेंगे कि जितने भी मेंबर्स अब चुन कर यहाँ पर आएंगे वो ग्राउंड पर काम करें और लोगों की भी उम्मीदों पर खरा उतरने का पूर्ण रूप से प्रयास करें। इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे। नमस्कार।